Good morning. Rajasthan का एकीकरण हम पढ़ते हैं। राजस्थान का एकीकरण। एकीकरण से पहले कुछ सवाल मन में आने चाहिए कि एकीकरण क्यों करें, किसका करें। यहाँ पर ध्यान रखिए, सबसे पहले आपको ध्यान होना चाहिए कि राजस्थान का एकीकरण करने से पहले यहाँ समय हमें ध्यान होना चाहिए कि भारत की स्थिति कैसी थी, हमारे देश की आज़ादी के समय भारत किस रूप में था। तो यहाँ पर भारत की आज़ादी के समय की स्थिति को ध्यान में रखते हुए एकीकरण के अंतर्गत हम उसके बारे में समझेंगे। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको आउटलाइन बहुत ज़्यादा नहीं भारत की बता रहा हूँ कि क्यों हमें एकीकरण करने की आवश्यकता हुई। तो इस प्रकार से यहाँ पर राजस्थान के एकीकरण से पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पर भारत के एकीकरण के बारे में बता रहा हूँ। जब देश आज़ादी की घोषणा हुई, देश आज़ादी के समय 15 अगस्त 1947 से पहले भारत को चार भागों में विभाजित किया गया था। भारत में चार प्रकार की स्थितियां थी। एक भारतीय क्षेत्र वो कहलाता था प्रोविंस या प्रांत। दूसरा भारतीय क्षेत्र जिसको बोलते थे रियासतें या प्रिंसली स्टेट्स। तीसरा क्षेत्र था जिसको बोलते थे चीफशिप, और चौथा क्षेत्र था जिसको बोलते थे केंद्र शासित प्रदेश। इस प्रकार से आजादी से पहले भारत ये चार प्रकार के क्षेत्रों में विभाजित था। <clears throat> प्रांतीय भारत, रियासती जिसको प्रिंसली स्टेट्स कहा जाता था, chiefship chief commissioner area कहा जाता था, और केंद्र शासित प्रदेश ये चौथा भाग इसके अंतर्गत माना जाता, यूनियन टेरिटरी के रूप में इसे जाना जाता था। तो अंग्रेजों ने जब हमें आज़ादी दी, भारत को आज़ादी दी, तो आज़ादी के लिए यहाँ पर एक योजना बनी थी और उस योजना का नाम है माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन उस समय भारत के वायसराय थे और माउंटबेटन के द्वारा यहाँ पर भारत की आज़ादी के साथ भारत के विभाजन की प्लान बनाया था और इसी प्लान को माउंटबेटन प्लान के नाम से जाना जाता है, जिसके अंतर्गत भारत को एक भारत को दो देशों के अंतर्गत बांटना था, भारत और पाकिस्तान। इस प्रकार से यहाँ पर योजना के तहत भारत की आज़ादी के साथ ही भारत दो देशों में विभक्त हो जाएगा, एक भारत और दूसरा पाकिस्तान। तो इस तरह से दो देश बनाने के पीछे भी काफ़ी कुछ राजनीतिक कारण रहे हैं, जो भी रहे हैं मैं उसके पीछे नहीं जाएं, केवल यहाँ पर कि हाँ भारत का विभाजन होना तय हो गया था। और अब कौन से भाग का विभाजन करके भारत और पाकिस्तान बनाया जाए, तो इसमें प्रांतीय भारत अर्थात ये वाले भाग का विभाजन करना है जिसके द्वारा भारत और पाकिस्तान दो देशों का निर्माण किया जाए। तो यह प्रांतीय भारत, प्रांतीय भारत जिसके अंतर्गत लगभग 60% क्षेत्र पूरे भारत का था, उस समय 11 प्रांत थे जिसके अंतर्गत ही पूरे भारत का 60% एरिया रहा था और इसी के द्वारा भारत और पाकिस्तान का निर्माण करना था। <clears throat> तो इस प्रकार से प्रांतीय भारत के द्वारा भारत और पाकिस्तान का निर्माण किया गया। अब अंग्रेजों ने यहाँ पर चाल चली कि भारत अगर वर्तमान स्वरूप में ये जिस तरह से भारत को अगर हम आज़ादी दें तो चूंकि यहाँ पर भारत उस समय बहुत कम क्षेत्र के अंतर्गत था, बाकी 40% क्षेत्र रियासती विभागों के रियासत के पास में था, राजाओं के क्षेत्र के पास था। तो राजाओं के क्षेत्र के लिए उन्होंने चाल चली कि रियासतों के बारे में रियासती राजाओं को निर्णय दे दिया गया कि राजा चाहे तो भारत में मिलो, राजा चाहे तो पाकिस्तान में मिलो और राजा चाहे तो स्वतंत्र रह सको। तो इस प्रकार से यहाँ पर भारत को कमजोर करने के लिए उन्होंने जानबूझ करके इस प्रकार का निर्णय लिया और रियासतों के लिए यहाँ पर ये तीन प्रावधान किया। <clears throat> रियासतें चाहे तो भारत में मिल सकती है, रियासतें चाहे तो पाकिस्तान में मिल सकती है, या फिर रियासतें चाहे तो स्वतंत्र रह सकती है। तो बहुत सिंपल सी बात है, अगर हम किसी राजा को स्वतंत्र रहने का अधिकार दे रहे हैं तो फिर वो किसी भी देश के साथ में क्यों मिलेगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर उनकी सोच के अनुसार कि कोई भी राजा भारत या पाकिस्तान में नहीं मिलेंगे और ऐसे स्थिति में ये छोटे-छोटे राज्य यहाँ पर इनके साथ बने रहेंगे और जब छोटे-छोटे राज्य बहुत सारे बने रहेंगे तो उनकी समस्याएं भी बहुत सारी होगी और समस्याएं होगी तो उनसे निपटना इनको पड़ेगा और ये लड़ते ही रहेंगे और कभी भी ये भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस तरह से एक शक्ति के रूप में उभर करके आ नहीं सकेगा। तो इस प्रकार से इनके द्वारा इस तरह की यह योजना के तहत हमें आज़ादी प्रदान की गई। तो प्रांतों का विभाजन कर दिया भारत और पाकिस्तान दो देश के रूप में, रियासतों के निर्णय ले लिया कि चाहे तो राजा यहाँ पर स्वतंत्र है, चाहे पाकिस्तान और चाहे भारत में मिले, और इन्हीं के साथ केंद्र शासित प्रदेश और चीफ शिप के बारे में कि ये क्षेत्र उनके अनुसार केंद्र के रूप में या चीफ शिप के यहाँ पर मुखिया के आधार पर जो निर्णय लिया जाए उसके अनुसार लिया जा सकेगा। ये क्षेत्र तो बहुत कम थे, तो इनका कोई ज़्यादा प्रभाव भारत के ऊपर नहीं पड़ रहा था। मेन प्रभाव था रियासतों का, और रियासतों का यहाँ पर उन्होंने इस तरह की योजना बना करके हमारे सामने एक बड़ी समस्या उत्पन्न कर दी। परंतु अब क्वेश्चन बनता है कि इन रियासतों को भारत में विलय करने के लिए किसका योगदान सबसे अधिक रहा था। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि इन रियासतों को और रियासतों की संख्या आज़ादी के समय थी 600, इन 600 रियासतों को भारत में विलय कराना, तो 600 राजाओं को भारत में विलय कराने के लिए क्वेश्चन बन गया कि भारत में रियासतों का विलय कराने में सर्वाधिक योगदान किसका रहा है। तो यहाँ दो व्यक्तियों का इसका योगदान रहा, एक सरदार वल्लभ भाई पटेल और दूसरे थे वीपी मेनन। मेनन आईसीएस थे। आईसीएस जिस सर्विस को आज हम आईएएस कहते हैं वही सर्विस पहले आईसीएस के नाम से जानी जाती थी। आईसीएस मतलब इंडियन सिविल सर्विस और उसी का परिवर्तित नाम वर्तमान में आईएएस है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। तो ये एक आईसीएस थे वीपी मेनन, जिनको रियासती विभाग का सचिव बनाया गया। अर्थात रियासतों को भारत में मिलाने के लिए, रियासतों को भारत में विलय करने के लिए एक नया विभाग बनाया गया। उस विभाग का नाम रियासती विभाग रखा और उस विभाग का अध्यक्ष बनाया गया सरदार वल्लभ भाई पटेल को और उनका सचिव बनाया गया वीपी मेनन को। तो कभी क्वेश्चन आता है कि भारत में रियासतों के विलय करने में सर्वाधिक योगदान किनका रहा है, तो इन दोनों का रहा है। और अगर राजस्थान में भी बात आती है कि राजस्थान की रियासतों के एकीकरण में सर्वाधिक योगदान किसका रहा, तो भी ध्यान रखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन का इनका योगदान राजस्थान के एकीकरण में भी रहा और भारत के एकीकरण में भी रहा। ठीक है, अब एक क्वेश्चन और है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल और इनका योगदान तो था ही, परंतु क्वेश्चन आता है कि कौन से महाराजा, वो भी राजस्थान के, राजस्थान के ऐसे कौन से महाराजा थे जिन्होंने सबसे पहले अपनी रियासत को भारत में विलय करने के लिए हस्ताक्षर किए और सभी राजाओं को आह्वान किया कि वे भी अपनी रियासतों को भारत में विलय करें। क्वेश्चन यहाँ पर सिंपल कि राजस्थान के कौन से राजा सबसे पहले जिन्होंने अपनी रियासत का विलय भारत में किया और अन्य राजाओं को भी अपनी रियासत को भारत में विलय करने के लिए कहा था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर सिंपल सा ध्यान रखना है, वो राजा थे महाराजा शार्दुल सिंह।
शार्दुल सिंह महाराजा थे बीकानेर के। बीकानेर के महाराजा शार्दुल सिंह ने सभी राजाओं को आह्वान किया कि इतने वर्षों से हम इस देश से बहुत कुछ लेते आ रहे हैं, पहली बार हमें मौका मिला है इस देश को कुछ देने के लिए, इसलिए मैं सभी से आह्वान करता हूं कि वो सब राजा अपनी रियासत का विलय भारत में करने के लिए विलय पत्र पर हस्ताक्षर करे और अपनी रियासत को भारत में विलय कर दे। और ये कह करके सबसे पहले उनके द्वारा भारत के विलय पत्र पर अपनी रियासत का विलय करने के लिए हस्ताक्षर कर दिया और उन्हीं के साथ साथ बहुत सारे राजाओं ने भी भारत के अंतर्गत रियासतों को विलय करने के लिए साइन कर दिए। तो इस तरह से राजाओं के आह्वान होने से ये प्रक्रिया प्रारंभ हो गई। साथ ही साथ अब वीपी मेनन और सरदार वल्लभ भाई पटेल राजाओं के पास में जिनके सामने कोई समस्या थी तो उनके पास जाते, उनसे मिलते, हाथ जोड़ते, निवेदन करते और इस प्रकार से उनको कह करके निवेदन कर करके उनको हाथ जोड़ जोड़ करके उनका विलय भारत के अंतर्गत कराया गया। तो उनका बहुत प्रयास काफ़ी लंबा चौड़ा इसमें रहा है, जिसमें उनके प्रयास से यहाँ पर भारत के अंतर्गत जो हम आज तक अगर बात करें तो 600 में से पाँच रियासतें ये भारत के अंतर्गत विलय हुई थी। उनमें सबसे ज़्यादा योगदान ये सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन का रहा। तो दो क्वेश्चन के अलग अलग आंसर, वीपी मेनन और सरदार वल्लभ भाई पटेल का आ जाए जब तो आंसर इसका देना है, राजा का आ जाता है तो राजा का योगदान आता है तो बीकानेर के महाराजा शार्दुल सिंह। अब बात करें कि यहाँ पर जब अधिकांश रियासतें भारत में विलय हो गई, अधिकांश रियासतें जब भारत में विलय हो गई तो कुछ समस्याएं रहती, समस्या के ऊपर हम कभी इस पर अलग विचार करेंगे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा अर्थात रियासती विभाग द्वारा एक आदेश निकाला गया कि भारत में विलय हुई वे रियासतें ही भारत में स्वतंत्र बनी रह सकती है जिन रियासतों की जनसंख्या 10 लाख हो और जिनकी राष्ट्रीय आय 1 करोड़ रुपए हो। यहाँ पर पहले तो हाथ जोड़े और राजाओं को भारत के अंतर्गत मिलाया, फिर उन्होंने एक आदेश पारित किया कि वे ही रियासतें स्वतंत्र रह सकेगी जिनकी आय एक साल की 1 करोड़ रुपए हो और उस रियासत के कुल क्षेत्र की जनसंख्या कम से कम 10 लाख हो। ठीक है, इस शर्त को अधिकांश रियासतें पूरा नहीं कर पा रही थी, इसीलिए उन्होंने इसके विकल्प में एक और यहाँ पर आदेश निकाला था कि यदि छोटी-छोटी रियासतें आपस में मिल करके अपना संघ बना लें और उस संघ की जनसंख्या 10 लाख हो जाए और राष्ट्रीय आय 1 करोड़ हो जाए तो वह संघ के रूप में भी स्वतंत्र रह सकेगी। इस प्रकार से दो चीज यहाँ पर की, पहला तो आदेश पारित किया कि स्वतंत्र वही रह सकेंगे जिसकी जनसंख्या 10 लाख और एक इनकम 1 करोड़ रुपए हो। फिर दूसरा विकल्प उनके सामने रखा कि अगर छोटी-छोटी रियासतें ये शर्त पूरा नहीं कर रही है तो छोटी रियासतें आपस में मिल जाए और अपना एक संघ बना ले, और संघ के अंतर्गत अगर उनकी संघ की जनसंख्या 10 लाख हो जाए <clears throat> और उनकी इनकम भी 1 करोड़ हो गई तो संघ के रूप में भी वो स्वतंत्र रह सकेगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर एकीकरण की प्रक्रिया के लिए एक कदम उठाया और अपने आप रियासती राजाओं के द्वारा यहाँ पर छोटे-छोटे रियासतों को एक साथ मिलाने का प्रयास प्रारंभ कर दिया। अब आते हैं हम बात राजस्थान में एकीकरण की बात करें तो राजस्थान के अंतर्गत तो राजस्थान के अंतर्गत एकीकरण से पहले क्वेश्चन पहला कि राजस्थान के एकीकरण से पहले राजस्थान में कितनी रियासतें थी, कितने चीफशिप थे और कितने केंद्र शासित प्रदेश थे। तो राजस्थान के अंतर्गत एकीकरण से पहले रियासतों की संख्या, रियासतें थी 19, चीफशिप चीफशिप थे 3, एक लावा जो वर्तमान में टोंक में है, दूसरा नीमराना जो वर्तमान में अलवर में है, और तीसरा कुशलगढ़ जो वर्तमान में बांसवाड़ा में है। इस प्रकार से ये 3 चीफशिप थे, लावा, नीमराना, कुशलगढ़। लावा वर्तमान में टोंक जिले में, नीमराना वर्तमान में अलवर जिले में और कुशलगढ़ वर्तमान में बांसवाड़ा जिले में। ध्यान रखना, ठिकाने नहीं थे, <clears throat> ठिकाने और चीफशिप अलग होते थे। तो ठिकाने तो बहुत सारे थे राजस्थान में, तो तीन तीन ठिकाने नहीं थे, ये ध्यान रखना। आप लोगों ने खूब सुना, बिजोलिया का नाम भी सुना है, बिजोलिया ठिकाना, शामोद ठिकाना, चोमू ठिकाना, खंडेला ठिकाना, ऐसे सैकड़ों की संख्या में यहाँ ठिकाने थे, जबकि चीफ शिप ठिकानों से अलग होती थी। और ये 3 चीफ शिप लावा, नीमराना और कुशलगढ़। और एक था केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश का नाम था अजमेर मेरवाड़ा।
तो बहुत सिंपल क्वेश्चन बन गए यहाँ से कि एकीकरण से पहले राजस्थान में रियासतों की संख्या 19, राजस्थान में चीफ शिपों की संख्या 3, ठिकाने नहीं है, फिर बता रहा हूँ इनको ठिकाना नहीं कहते हैं, इनको चीफ शिप के नाम से जाना जाएगा। और केंद्र शासित प्रदेश कितने थे? एक, अजमेर मेरवाड़ा। ठीक है, अब बात करते हैं इस 19 रियासतों में से जो रियासती विभाग ने आदेश पारित किया कि 10 लाख जनसंख्या और 1 करोड़ इनकम वाले ही रियासतें स्वतंत्र रह सकेगी, तो क्वेश्चन बन गया इस आदेश के अनुसार राजस्थान की कितनी रियासतें स्वतंत्र नहीं रह सकती थी या उस शर्त को कितनी रियासतें पूरा कर रही थी। तो 19 में से केवल 4 रियासतें ही शर्त को पूरा कर रही थी, जयपुर, उदयपुर, जोधपुर और बीकानेर। ये 4 रियासतें 1 करोड़ और 10 लाख जनसंख्या की शर्त को पूरा कर रही थी। इस कारण से यहाँ पर सिंपल क्वेश्चन बन गया, अर्थात रियासती विभाग के आदेश के अनुसार कौन-कौन सी रियासतें स्वतंत्र रहने का अधिकार रखती थी, तो केवल 4 रियासतें, जयपुर, उदयपुर, जोधपुर तथा बीकानेर। अब बच गई 15 रियासतें, तो 15 रियासतें ये शर्त पूरा नहीं कर रही थी और 15 रियासतें जब ये शर्त पूरा नहीं कर रही थी इस कारण से वह स्वतंत्र नहीं रह सकती थी। तो उनके सामने समस्या थी कि वे यहाँ पर अपना संघ बना ले और संघ के रूप में वो ये शर्त पूरी कर लेगी और ये शर्त पूरी कर लेगी तो ऐसी स्थिति में वह स्वतंत्र भी बनी रह सकेगी। तो इस तरह से यहाँ पर 4 रियासतों को ही स्वतंत्र रहने का अधिकार मिला और 15 रियासतें किसी न किसी संघ के रूप में अगर रहेगी तो स्वतंत्र रह सकेगी, वरना वो स्वतंत्र नहीं रह सकेगी। इसलिए राजाओं के सामने इस समस्या को हल करने के लिए अब उन्हें एक होना भी अनिवार्य था और इसी कारण से यहाँ पर ये एकीकरण की प्रक्रिया भारत में भी प्रारंभ हुई और राजस्थान के अंतर्गत भी प्रारंभ हुई। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और है कि एकीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होने से पहले किस राजा ने राजस्थान की रियासतों सहित गुजरात और मध्य प्रदेश की रियासतों को मिला करके एक संघ बनाने का प्रावधान किया था, परंतु उनके इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया और वह संघ निर्मित नहीं हो सका। तो क्वेश्चन है, किस राजा ने यह संघ बनाने का प्रयास किया, कौन-कौन से राज्य की रियासतों को मिला करके संघ बनाने का प्रयास किया, उस संघ का नाम क्या रखा गया है, उसके लिए सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया और वह सम्मेलन कब आयोजित किया गया। तो ध्यान रखना है, महाराणा भूपाल सिंह, उदयपुर के महाराणा, उदयपुर के महाराणा भूपाल सिंह ने राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात, जो वर्तमान में तीनों राज्य हैं, इन तीनों राज्यों की रियासतों के राजाओं का सम्मेलन 25-26 जून 1946 को, 1946 को ध्यान रखना, उदयपुर में आयोजित किया गया। और इन तीनों राज्यों के राजाओं को उदयपुर में सम्मेलन में उनके सामने प्रस्ताव रखा कि हम तीनों राज्यों की रियासतें मिलकर के एक संघ बना लें और उस संघ का नाम राजस्थान यूनियन रखा जाए। इस प्रकार से अब देखिए क्वेश्चन पहला कि राजस्थान के एकीकरण के अंतर्गत राजस्थान यूनियन बनाने का प्रस्ताव किसके द्वारा रखा गया? तो राजस्थान यूनियन बनाने का प्रस्ताव रखा उदयपुर महाराणा भूपाल सिंह द्वारा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, उदयपुर महाराणा भूपाल सिंह द्वारा राजस्थान यूनियन किन किन को मिला करके बनाने का प्रस्ताव रखा गया? किन किन राज्यों की रियासतों को मिलाकर के प्रस्ताव यहाँ पर रखा गया है? तो तीन राज्य, राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश की रियासतों को मिला करके राजस्थान यूनियन बनाने का प्रस्ताव रखा गया। फिर क्वेश्चन अगला बन गया, ये राजस्थान यूनियन बनाने के लिए सम्मेलन कब और कहां पर आयोजित किया गया? तो 25-26 जून 1946 को यह सम्मेलन उदयपुर के अंतर्गत आयोजित किया गया। क्लियर? परंतु इस सम्मेलन में आए सम्मिलित राजाओं के अंतर्गत मतभेद होने के कारण उन्होंने इनके प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया और उनका ये राजस्थान यूनियन साकार नहीं हो सका। बट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा प्रयास उनके द्वारा किया गया, अब ये साकार रूप ग्रहण नहीं कर सका, वो एक अलग समस्या है, परंतु यहाँ पर ये सबसे पहले प्रयास इनके द्वारा किया गया।
अब बात करते हैं हम बात कि राजस्थान का जो वर्तमान स्वरूप आया, राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हुई, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं भी, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ही उसके अंतर्गत डिस्कस कर रहा हूँ कि राजस्थान का जो वर्तमान स्वरूप है कितने चरणों के अंतर्गत ये राजस्थान का वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ। <clears throat> तो राजस्थान का वर्तमान स्वरूप सात चरणों के अंतर्गत मिला। प्रथम चरण, प्रथम चरण में जो सबसे पहले संघ बना, संघ का नाम है मत्स्य संघ। कब बना? 18 मार्च 1948 को। कौन कौन सी रियासतें इसमें सम्मिलित की गई? अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। किसके सुझाव पर मत्स्य संघ रखा? कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी ने सुझाव दिया था, उन्हीं के सुझाव पर इस संघ का नाम मत्स्य संघ रखा गया। राज प्रमुख, इस संघ का राज प्रमुख बनाया गया उदय भान सिंह को। उदय भान सिंह थे धौलपुर नरेश, धौलपुर के महाराजा। इस संघ के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बनाए गए शोभाराम कुमावत, अलवर के रहने वाले <clears throat> शोभाराम कुमावत को इस संघ का प्रधानमंत्री, ध्यान रखना प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री नहीं। और इस संघ का उद्घाटन किसने किया? तो उद्घाटन किया गया नरहरि विष्णु गाडगिल।
नरहरि विष्णु गाडगिल जो कहलाते हैं, एन वी गाडगिल। इस प्रकार से क्वेश्चन बहुत है, अभी तो मैं इसको समझाना मेरा है, यहाँ पर तो केवल एक फॉर्मल है कि क्वेश्चन बन गया राजस्थान के एकीकरण में सबसे पहले किस संघ का निर्माण हुआ। तो एकीकरण के अंतर्गत सबसे पहले जो निर्मित हुआ वो है मत्स्य संघ। तो क्वेश्चन बन गया मत्स्य संघ का निर्माण कब हुआ? 18 मार्च 1948 को। मत्स्य संघ में राजस्थान की कौन कौन सी रियासतें सम्मिलित की गई? राजस्थान की चार रियासतें अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली रियासतें। मत्स्य संघ का नाम मत्स्य संघ किसके सुझाव पर रखा गया? तो मत्स्य संघ का नाम रखा गया ये कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी ने सुझाव दिया और उन्हीं के सुझाव पर यह नाम मत्स्य संघ रखा गया। इस संघ का राज प्रमुख अर्थात जैसे राज्यपाल पर यहाँ पर होता है राज्यों का प्रधान, उसी प्रकार से राज्यपाल के स्थान पर पद रखा गया जिसको राज प्रमुख बोलते हैं। राज प्रमुख पद दिया गया है धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह को। और इसका प्रधानमंत्री जो कार्य मुख्यमंत्री के समान करते थे, प्रधानमंत्री पद ये दिया गया है शोभाराम कुमावत जो अलवर के रहने वाले, इनको, और उद्घाटन करने वाले थे नरहरि विष्णु गाडगिल। अब बात आती है कि राजस्थान में सबसे पहले मत्स्य संघ ही क्यों बना, मत्स्य संघ बनने के पीछे क्या कारण? यहाँ पर दूसरा राज्य, दूसरी रियासतें भी मिल सकती थी, तो फिर यही रियासतें क्यों मिली? इसके पीछे कारण है। यहाँ पर हम बात करें किस प्रकार से ये मत्स्य संघ बना, कौन-कौन सी रियासतें इसके अंतर्गत मिली है और क्यों मिली है। तो यहाँ पर देखिए, यह है धौलपुर, ये यहाँ पर भरतपुर, यहाँ पर अलवर और ये यहाँ पर करौली। ये वाला भाग, ये वाला भाग मत्स्य संघ के रूप में निर्मित हुआ, क्यों हुआ, इसके पीछे कारण रहा है। एक रियासत अलवर, अलवर के महाराजा थे तेज सिंह।
अलवर या रियासत में एक व्यक्ति प्रधानमंत्री पद पर कार्य कर रहा था, एन वी खरे। महाराजा तेज सिंह वहां का प्रधानमंत्री एन वी खरे। इसी समय 30 जनवरी 1948, 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई। अब आपसे क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी की हत्या करने वाला नाथूराम गोडसे किस दल का सदस्य था, अर्थात किस पार्टी का यह है या किस दल का यह सदस्य माना जाता था। तो ध्यान रखना है, आरएसएस कभी मत करना, ये था हिंदू महासभा का, हिंदू महासभा का ये सदस्य था। ठीक है, हिंदू महासभा का सदस्य नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या कर दी। इसी हिंदू महासभा के सदस्य रह चुके हैं अलवर महाराजा तेज सिंह और इसी महासभा का अध्यक्ष रह चुका है एन वी खरे। और एन वी खरे और नाथूराम गोडसे एक ही गांव के रहने वाले और हत्या से कुछ समय पहले, लगभग तीन महीने पहले, नाथूराम गोडसे और उसका मित्र दोनों अलवर आए और कुछ दिनों तक ये अलवर रहकर गए महाराजा तेज सिंह और एन वी खरे के पास। ये सब सूचना जब दिल्ली में केंद्र सरकार को मिली तो केंद्र सरकार ने <clears throat> Alwar महाराजा तेज सिंह और एन वी खरे को दिल्ली बुलाया और दिल्ली बुला करके इनको नजरबंद कर दिया कि इनका हाथ भी महात्मा गांधी की हत्या के अंतर्गत हो सकता है। तो इस प्रकार से राजा और वहां के प्रधानमंत्री को दोनों को वहां पर बंदी बना दिया गया। तो अब रियासत का शासन संचालन कौन करे, इसलिए केंद्र सरकार ने अलवर रियासत को अपने अधीन ले लिया और वहां पर एक आईसीएस की नियुक्ति कर दी और इस तरह से केंद्र सरकार के हाथ में अलवर रियासत का प्रशासन उनके पास में चला गया। और तेज सिंह तथा एन वी खरे को वहां पर बंदी बना करके इनको आदेश दिया गया कि वे तब तक दिल्ली नहीं छोड़ेंगे जब तक इनके विरुद्ध जांच पूरी नहीं हो जाए, और उनके विरुद्ध जांच आयोग बिठा दिया। और इस प्रकार से यहाँ पर अलवर रियासत का शासन केंद्र के हाथों में आ गया। तो क्वेश्चन और नया बन गया कि राजस्थान के किस राजा को महात्मा गांधी की हत्या के में हाथ होने के आरोप में, संदेह में दिल्ली के अंतर्गत नजरबंद किया गया तो वो हैं अलवर महाराजा तेज सिंह। ठीक है, अब इनके विरुद्ध जांच की गई और जांच में एक भी इनके ऊपर आरोप सिद्ध नहीं हुआ और इस आरोप से इन्हें मुक्त कर दिया गया, बरी कर दिया गया। दूसरा कारण, भारत की आजादी के साथ में भारत के अंतर्गत हिंदू मुसलमान दंगा अर्थात सांप्रदायिक दंगा प्रारंभ हो गया। पूरे भारत के अंतर्गत, भारत पाकिस्तान के अंतर्गत कहा जाता है कि इस दंगे में लगभग 10 लाख लोगों की मृत्यु हुई। तो इस प्रकार से सांप्रदायिक दंगा ये पूरे भारत के अंतर्गत बंगाल में, आसाम में, पंजाब में, इन क्षेत्रों के अंतर्गत अत्यधिक रूप में ये प्रसारित हुआ। राजस्थान में भी उसी समय सांप्रदायिक दंगा प्रारंभ हो गया। अब क्वेश्चन ये आ जाता है कि आज़ादी के समय राजस्थान के अंतर्गत सांप्रदायिक दंगा कहाँ पर शुरू हुआ? तो मैंने आपको एक नाम बताया होगा या आप लोगों ने नाम सुना है, मेवात क्षेत्र। तो मेवात क्षेत्र अर्थात राजस्थान के अलवर और भरतपुर जिले का मेव जाति का क्षेत्र, जो मुस्लिम जाति है मेव जाति, उस मेव जाति के इस क्षेत्र को मेवात के नाम से जाना जाता था। तो देश आज़ादी के साथ में मेव जाति ने भी अपने अलग से एक मेवात प्रांत बनाने के लिए इन्होंने जानबूझ करके यहाँ पर दंगा शुरू कर दिया और हिंदुओं के साथ में इन्होंने मारकूट शुरू कर दी। तो इस प्रकार से राजस्थान के अंतर्गत अर्थात सांप्रदायिक दंगा देश आज़ादी के साथ में कहाँ पर हुआ तो अलवर और भरतपुर रियासत के मेवात क्षेत्र के अंतर्गत यह ये सांप्रदायिक दंगा प्रारंभ हो गया। अब अलवर के महाराजा को तो बंदी बना दिया गया, तो वहां पर दंगा समाप्त करने के लिए केंद्र सरकार ही यहाँ पर आईसीएस की नियुक्ति कर दी और वो इनको दंगे को रोकने का प्रयास कर रहे हैं। और उसी समय भरतपुर के महाराजा थे ब्रजेंद्र सिंह। भरतपुर महाराजा ब्रजेंद्र सिंह को आदेश दिया गया कि वो अपनी रियासत के अंतर्गत सांप्रदायिक दंगा को समाप्त करने का प्रयास करे। जब महाराजा ने अपनी तरफ से कोशिश कर ली, परंतु जब दंगा समाप्त नहीं हुआ तो उन्होंने केंद्र सरकार को लिख दिया कि ये दंगा मेरे हाथ में नहीं है कि मैं इसको बंद कर सकूं, अगर केंद्र सरकार चाहे तो इसका प्रशासन अपने हाथ में ले ले और वह इस दंगे को रोकने के लिए अपनी तरफ से प्रयास कर सके। तो इस प्रकार से <clears throat> भरतपुर महाराजा के कहने के उपरांत केंद्र सरकार ने वहां पर भरतपुर रियासत में भी एक आईसीएस की नियुक्ति कर दी और भरतपुर का प्रशासन भी अपने हाथ में ले लिया। इस तरह से अलवर और भरतपुर दोनों रियासतों का प्रशासन केंद्र सरकार के हाथ में चला गया। अब केंद्र सरकार के हाथ में चला गया, जब तक कुछ दिनों तक शांति नहीं हुई तब तक उनके द्वारा शासन किया गया और प्रशासन यहाँ पर संभाला गया। और जब यहाँ शांति हो गई तब तक अलवर के महाराजा भी अपने ऊपर लगे आरोप से मुक्त हो गए। और ऐसी स्थिति में जो मैंने आपको पहले यहाँ पर कि रियासती विभाग का ऑर्डर पास हुआ कि 10 लाख जनसंख्या और 1 करोड़ इनकम वाली, तो वो शर्त ये रियासतें पूरा नहीं कर रही थी, तो उस स्थिति में ये स्वतंत्र रह नहीं सकती थी। इसलिए केंद्र सरकार ने इनके सामने एक सुझाव रखा, चूंकि आप स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रख पाएंगे उस शर्त के कारण, तो ऐसा आप कर सकते हो कि आप दो रियासतें तो केंद्र के हाथ में है ही है, आप पड़ोसी अपनी और रियासत के राजाओं से बात कर लो और आप लोग मिल करके अपना एक संघ बना लो, और संघ के अंतर्गत आपकी अगर जनसंख्या 10 लाख से ऊपर हो जाती है और एक इनकम आपका साल का 1 करोड़ रुपए से अधिक हो जाता है, तो आप स्वतंत्र रूप में चारों रियासतें यहाँ पर अपना अस्तित्व बनाए रख सकती। तो इस प्रकार से ब्रजेंद्र सिंह और तेज सिंह जी ने धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह से और करौली के महाराजा से बात की, उनको भी दिल्ली बुलाया और दिल्ली बुला करके जब चारों महाराजाओं ने बात करके आपस में निर्णय लिया और निर्णय के अंतर्गत उन्हें स्वीकृति दी कि हम चारों मिलकर के संघ बनाने के लिए तैयार हैं। इस कारण से ही सबसे पहले राजस्थान के अंतर्गत इन चारों रियासतों का एक संघ बना और इस संघ को चूंकि महाभारत काल के अंतर्गत मैंने आपको बताया, महाभारत काल के अंतर्गत मत्स्य प्रदेश अर्थात राजस्थान का कौन सा क्षेत्र कहलाता था, तो राजस्थान का अलवर, जयपुर जिले का और तो कुछ भाग भरतपुर का, मुख्य रूप से अलवर जिले का क्षेत्र था। तो यहाँ पर अलवर जिला इस <clears throat> अलवर रियासत इस क्षेत्र के अंतर्गत अर्थात इस संघ में सम्मिलित थी। इसीलिए कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी ने सुझाव दिया कि बनने वाले इस संघ का महाभारत कालीन मत्स्य प्रदेश के नाम पर इस संघ का मत्स्य संघ रखा जा सकता है और उनके सुझाव को मान लिया गया और इसी कारण से इन चारों रियासतों के निर्मित इस संघ को मत्स्य संघ नाम प्रदान किया गया। इसका उद्घाटन 17 मार्च 1948 को निश्चित किया गया कि उद्घाटन इसका 17 मार्च को करेंगे। 17 मार्च को जब उद्घाटन की बात हुई, उद्घाटन की तैयारी हो रही थी, कहा जाता है कि ब्रजेंद्र सिंह के भाई ने वहां पर गलतफहमी लोगों के बीच में यहाँ पर गलत अफवाह फैला दी और ग्रामीण क्षेत्र के अंतर्गत जाट लोगों को वहां पर उद्घाटन स्थल पर एकत्रित कर लिया और हुड़दंग कर दिया, जिस कारण से 17 मार्च को होने वाला उद्घाटन वो नहीं हो सका और फिर अगले दिन 18 मार्च को इसका उद्घाटन किया गया। इस कारण से मत्स्य संघ का उद्घाटन जो 17 मार्च को प्रस्तावित था वो 17 मार्च को न होकर के 18 मार्च 1948 को इसका उद्घाटन हुआ। उद्घाटन करने के लिए केंद्र सरकार के <clears throat> मंत्री नरहरि विष्णु गाडगिल आए, एन वी गाडगिल, और उन्हीं के हाथों से इस संघ का उद्घाटन किया गया और इस प्रकार से यहाँ पर उद्घाटन नरहरि विष्णु गाडगिल के द्वारा 18 मार्च 1948 को किया गया।
अब संघ बन गया तो संघ की राजधानी किसे बनाई जाए, तो यहाँ पर काम संचालन करने के लिए चारों रियासतों का प्रशासन संचालित करने के लिए एक ही राजधानी होनी चाहिए। तो राजधानी मत्स्य संघ की राजधानी बनाई गई अलवर को। ध्यान रखना है, मत्स्य प्रदेश की राजधानी अगर आती है तो मत्स्य प्रदेश की राजधानी विराट नगर है जयपुर में, जबकि मत्स्य संघ, मत्स्य यूनियन की राजधानी आती है वो अलवर को बनाया गया। और किसे अब महाराजा अर्थात किस महाराजा को राजप्रमुख पद दिया जाए, राजप्रमुख पद जैसे राज्यों के अंतर्गत राज्यपाल होता था वैसा ही पद रियासतों के एकीकरण के समय महाराज, यहाँ पर महाराजाओं को राज प्रमुख दिया गया, अर्थात वह राज का संचालन कर सके। तो इस प्रकार से राज्यपाल के समान कार्य करने वाले रियासतों के अंतर्गत इस पद को राजप्रमुख पद प्रदान, राजप्रमुख पद के नाम से जाना जाता है। तो धौलपुर के महाराजा जो सबसे अधिक उम्र के थे, वयोवृद्ध थे, इस कारण से धौलपुर महाराजा उदयभान सिंह को इस मत्स्य संघ का राज प्रमुख पद दिया गया। जबकि बड़ी रियासत अलवर थी, परंतु यहाँ पर वो उम्र में अधिक होने के कारण उदयभान सिंह को राज प्रमुख पद प्रदान किया गया। उप राज प्रमुख पद अलवर महाराजा तेज सिंह जी को दिया गया, अर्थात मत्स्य संघ के उप राज प्रमुख पद या उप राज प्रमुख किसे बनाया गया तो महाराजा तेज सिंह, अलवर के महाराजा तेज सिंह को। फिर कार्य संचालन करने के लिए कौन रियल में काम करे, तो ये मुख्यमंत्री के समान पद बनाया गया जिसका नाम रखा गया प्रधानमंत्री। तो मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री बनाया गया है शोभाराम कुमावत, जो यहाँ पर प्रजामंडल के सदस्य थे और उनको यह कार्य सौंपा गया और इस प्रकार से मत्स्य संघ का निर्माण हो गया। चार रियासतें मिल गई। तो अब आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चन इस तरह से कि राजस्थान के एकीकरण में सबसे पहले किस संघ का गठन हुआ, मत्स्य संघ का गठन। मत्स्य संघ में कौन कौन सी रियासतें? अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर रियासतें का एकीकरण होने से इस संघ का नाम मत्स्य संघ किसके सुझाव पर रखा गया? कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी के सुझाव पर इसका नाम मत्स्य संघ रखा गया। इसका उद्घाटन कब किया गया है? 18 मार्च 1948 को। किसके द्वारा किया गया? नरहरि विष्णु गाडगिल के द्वारा। इस संघ की राजधानी, मत्स्य संघ की राजधानी किसे बनाई गई? अलवर। इस मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसे बनाया गया? मत्स्य संघ का राज प्रमुख धौलपुर महाराजा उदयभान सिंह को। और मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री किसे बनाए गए? तो मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री ये बनाए गए हैं शोभाराम कुमावत। तो इस तरह से राजस्थान के प्रथम चरण के अंतर्गत ये चार रियासतों का एकीकरण हुआ।
अब मैं आपको राजस्थान का एकीकरण में दूसरा चरण, दूसरे चरण के अंतर्गत यहाँ पर कौन-कौन सी रियासतें, चूंकि मैंने आपको बताया 19 में से 15 रियासतें वो शर्त पूरा नहीं कर रही थी, इसलिए छोटी रियासतों को आपस में मिलने की बहुत मजबूरी थी। तो जो ही ये संघ बना, अब देखिए आप रियासतें, यहाँ पर है बूंदी, ये रियासत यहाँ पर है कोटा, ये यहाँ पर है झालावाड़, यहाँ पर है टोंक, फिर ये रियासत यहाँ पर है किशनगढ़, किशनगढ़ वर्तमान में अजमेर में, यहाँ पर भीलवाड़ा के अंतर्गत है शाहपुरा, ध्यान रखना है शाहपुरा जयपुर वाला नहीं, भीलवाड़ा। फिर रियासत ये प्रतापगढ़, ये बांसवाड़ा और ये डूंगरपुर, ये वाला संपूर्ण क्षेत्र। ये छोटी छोटी रियासतें थी, तो इनके सामने भी समस्या थी कि वो अपना संघ बनाए। तो जो ही इस संघ का उद्घाटन हुआ उसके सात दिनों बाद ही, अर्थात क्वेश्चन बन गया दूसरा चरण, राजस्थान का दूसरा चरण किस एकीकरण का दूसरा चरण कब संपन्न हुआ? तो 25 मार्च 1948 को, 1948 को। कौन सा संघ बना? संघ का नाम रखा गया है पूर्व राजस्थान संघ। पूर्व राजस्थान संघ में कितनी रियासतें सम्मिलित हुई? रियासतों की संख्या 9। कौन कौन से 9 रियासतें? कोटा, बूंदी, झालावाड़, टोंक, किशनगढ़, शाहपुरा, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर। ये 9 रियासतें इस संघ के अंतर्गत सम्मिलित हुई। इस संघ की राजधानी किसे बनाया गया? राजधानी बनाया गया कोटा को। राजप्रमुख किसे बनाया गया? कोटा महाराव भीम सिंह। कोटा के महाराव थे जिनका नाम था भीम सिंह। कोटा महाराव भीम सिंह को इसका राजप्रमुख बनाया गया। फिर इसका प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? प्रधानमंत्री बनाया गया गोकुल लाल असावा। गोकुल लाल असावा रहने वाले थे शाहपुरा भीलवाड़ा के। गोकुल लाल असावा को इसका प्रधानमंत्री बनाया गया। उद्घाटन किसने किया? उद्घाटन वही नरहरि विष्णु गाडगिल।
तो नरहरि विष्णु गाडगिल के द्वारा उद्घाटन किया गया। कब किया गया? 25 मार्च 1948। तो इस तरह से दूसरा क्वेश्चन बन गया, राजस्थान के एकीकरण के दूसरे चरण में कितनी रियासतों का संघ बना? नौ रियासतों का। कौन कौन से नौ रियासतें? कोटा, बूंदी, झालावाड़, तीन रियासतें एक हो गई। फिर तीन का ग्रुप ये देख लीजिए, टोंक, किशनगढ़ और शाहपुरा। तीन का यहाँ पर ग्रुप प्रतापगढ़, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। तो इस प्रकार से ये नौ रियासतें एक साथ हम देख सकते हैं, कोटा, बूंदी, बारा, टोंक, किशनगढ़, शाहपुरा और प्रतापगढ़, बांसवाड़ा तथा डूंगरपुर। इन नौ रियासतों का जो संघ बना उसका नाम रखा गया पूर्व राजस्थान संघ। राजधानी बनाई गई कोटा को, राज प्रमुख बनाया गया महाराव भीम सिंह को, प्रधानमंत्री बनाया गया गोकुललाल असावा को और इसका उद्घाटन किया गया है नरहरि विष्णु गाडगिल। इस तरह से यहाँ पर दूसरे चरण के अंतर्गत ये नौ रियासतों का एक संघ निर्मित हुआ। राजस्थान के एकीकरण का तीसरा चरण, तीसरा चरण कब हुआ, उसमें कौन सी रियासतें मिली? मैंने आपको बताया कि चार रियासतें उस शर्त को पूरा कर पा रही थी एक करोड़ वाली। तो यहाँ पर उदयपुर रियासत, उदयपुर रियासत उस शर्त को पूरा कर रही थी, परंतु यहाँ कुछ ऐसी घटनाएं घटित हुई कि उदयपुर रियासत को भी किसी न किसी संघ में सम्मिलित होना पड़ा था। तो तीसरे चरण के अंतर्गत जो संघ बना उस संघ का नाम रखा गया संयुक्त राजस्थान संघ। इस संघ का नाम क्या रखा है? संयुक्त राजस्थान संघ। अब संयुक्त राजस्थान संघ किसके मिलने से निर्मित हुआ? तो पूर्व राजस्थान संघ में दूसरे चरण में जो राजस्थान बना था उसका नाम क्या था? पूर्व राजस्थान संघ। पूर्व राजस्थान संघ में उदयपुर रियासत, पूर्व राजस्थान संघ में उदयपुर रियासत के मिलने से संयुक्त राजस्थान संघ का निर्माण किया गया। तो इस प्रकार से ये वाला क्षेत्र तो उसमें था ही, ये उदयपुर रियासत ये वाला भाग इसके अंतर्गत सम्मिलित हो गया और उदयपुर रियासत के सम्मिलित होने से बने यह संघ संयुक्त राजस्थान संघ के नाम से जाना जाने लगे। तो इस प्रकार से तीसरे चरण में केवल कितनी रियासतें सम्मिलित हुई? एक रियासत।
किसमें सम्मिलित हुई? पूर्व राजस्थान संघ में। अब यहाँ पर संयुक्त राजस्थान बना जिसमें टोटल रियासतों की संख्या कितनी हो गई? दस। नौ तो पूर्व राजस्थान संघ की, एक रियासत उदयपुर। इस प्रकार से दस रियासतों का एक संघ बना और दस रियासतों के इस संघ का नाम रखा है संयुक्त राजस्थान संघ। ठीक है, राजधानी अब किसे बनाया गया? तो कोटा से परिवर्तित करके राजधानी बन गई उदयपुर। क्योंकि उदयपुर उससे बड़ा था, इस कारण से राजधानी बना दी गई उदयपुर। राज प्रमुख बदल गए, राज प्रमुख बन गए उदयपुर महाराणा भूपाल सिंह। पहले कोटा के थे महाराव, अब कोटा महाराव को उप राज प्रमुख पद प्रदान किया गया। तो इस प्रकार से अर्थात संयुक्त राजस्थान संघ का राज प्रमुख कौन था? तो संयुक्त राजस्थान संघ का राज प्रमुख उदयपुर महाराणा भूपाल सिंह और संयुक्त राजस्थान संघ के उप राज प्रमुख कौन थे? तो कोटा महाराव भीम सिंह। फिर संयुक्त राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बनाए गए माणिक्यलाल वर्मा, जो बिजोलिया के रहने वाले <clears throat> मेवाड़ में बहुत बड़े नेता थे और माणिक्यलाल वर्मा को इसका प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। इसका उद्घाटन करने के लिए स्वयं पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू उदयपुर आए और इस प्रकार से 18 अप्रैल, ध्यान रखना है कब हुआ, 18 अप्रैल 1948 को, 1948 को इस संघ का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उदयपुर के अंतर्गत किया गया। तो तीसरे चरण का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उदयपुर में आकर के इस संयुक्त राजस्थान संघ का ये उद्घाटन किया गया था। ठीक है, इस प्रकार से अभी और भी हैं आगे, हम और भी इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। ऐसे यहाँ पर स्टेप टू स्टेप ये इंटीग्रेशन चलता रहा। सात चरण इसके अंतर्गत लगे और सात चरणों के अंतर्गत राजस्थान का ये वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ। ठीक है, ओके, बाकी हम आगे आगे पढ़ेंगे अगले क्लास में। तो इस तरह से यहाँ पर आप ध्यान रखिए एक एक स्टेप टू हर एक एक चीज को कि कैसे कैसे ये वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ। ओके। हो गया।